नमस्कार दोस्तों मैं हो केशव खेरा और आज फाइनली रियल मी अपना बहुत चर्चित स्मार्टफोन यूवान भारती बजार पेश कर दिया यह फोन इसलिए चर्चा में रहा क्योंकि यह अभी इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जिसमें आपको Mediatek Helio P70 Chipset मिल रहा है और क्योंकि यह फोन हमार पास आच चुका है इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको इसकी Unboxing और First Impression दिखाता हूं हानकि I'm sorry कि मैं इसका box अलड़ी खोल चुका हूं लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाते हूं कि इसका box content क्या है और जब आप इसे खरिदने जाएंगे तो आपको इसमें क्या-क्या मिलने वाला है तो चलिए box को मैं खोल लेता हूं और दिखाता हूं कि content क्या है इसके अंदर इसे मैं यहां पर place कर देता हूं और हम देखते हैं box content तो as usual उपर की तरफ आपको यह एक lid पड़ी मिलेगी जिसमें आपको कुछ यह चीजे मिल जाएंगी जैसे की information guide है और a quick start guide है और साथ-साथ as usual company आपको एक silicon cover free में दे रही है जो हमेशा company आपक इसको एक SIM ejector tool भी मिल जाता है इसको भी मैं यहां place कर देता हूं and यहां एक phone दिया गया है जिसका नाम realme U1 है तो phone को मैं भार निकाल लेता हूं और यह काफी हद तक realme 2 pro जैसा ही लग रहा है इसको on कर लेते हैं in fact इसका जो front notch है वो भी छोटा सा है तो realme 2 pro जैसी looks के साथ इस phone को company ने पेश किया है अब इसमें देखते हैं और क्या मिलता है आपको तो यहां पर एक card पड़ा है जिस पर लिखा है dreams, ambition, courage, power, passion, we fit all in one box क्या यह सही बात है बीज आपको एक power adapter मिल जाता है 5V 2A का power adapter है यह इसके साथ साथ इसमें आपको यह cable मिलती है, cable कौन सी है, micro USB cable दी गई है इस phone में earphones नहीं है तो देख सेबते हैं कि जब आप इस phone को खरी देंगे यह सारी accessory आपको इस box के अंदर मिल जाएगी अब बात की जाए realme U1 के design और display की तो यह phone पूरी तरह से realme 2 pro की तरह दिखता है और आपको मैं realme 2 pro भी दिखा देता हूँ, तो यह रहा है realme 2 pro और यह दोनों phones इसमें से realme 2 pro कौन सा, realme U1 कौन सा है, मैं खुद confuse हो गया हूँ, I'm sorry बट आप देख सकते हैं कि इतना identical है, पर आपको बता दूँ के realme U1 एक्चल में यह है और आप यहाँ पर देख सकते हैं, खुद आप confuse रहेंगे, कि इन में से realme 2 pro कौन सा है और U1 कौन सा है, पर यह है realme U1 मेरे हाथ में, मैं आपको थोड़ा सा बस confuse करने की कोश्च कर रहा था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें भी आपको सेम नॉच मिलता है, बैक पैनल भी सेम है, सेम fingerprint sensor की placement, सेम camera placement और आपको इसमें जो है, नॉच छोटा मिलता है, 6.3 इंच का Full HD Plus Resolutional Display दिया गया है, जो कि Goroda Glass 3 से protected है बैक पैनल पर ग्लास का इस्तिमाल किया है, ग्लास फिनिश दिया गया है इसमें और आपको नीचे की तरफ यहाँ पर Micro USB Port मिल जाता है, स्पीकर ग्रिल है, 3.5M Audio Jack है, राइट साइड पर Power Button है, लेफ्ट साइड पर Volume Locker Key और SIM Tray और उपर की तरफ कुछ भी नहीं दिया, Overall Phone भेशक Realme 2 Pro जैसा हो, लेकिन लुक्स के माबले में आपको जरूर अट्राक्ट करेगा और आप इसे खरीडने का विचार जरूर बनाएंगे, इंटर्नल्स की बात की जाए, तो यह अभी तक इंडिया का पहला स्मार्टफोन, इसमें आपको Miratec का Helio P70 चिपसेट मिल रहा है, साथी साथ इसमें दो वेरेंट्स पेश किये गये हैं, यानि 3GB RAM के साथ 32GB की स्टोरेज, और 4GB RAM के साथ 14GB की स्टोरेज, और मेरे पास यह 3GB RAM और 32GB स्टोरेज दी गई है, तो चलिए अब एक बार Memory Expansion की Option को भी देख लेते हैं, कि हम Expand तो बट औवियस का सकते हैं, लेकिन स्टोरेज ऑप्शन कैसा है, हाईब्रेज है या सिम स्टोर्ट है, एक बार मैं इसके यहां पर इसके सिम स्टोर्ट को खोल लेता हूं, तो यहां पर आप देख सकते हैं, कि तीन स्टोर्ट दिये गए है, एक जो है, डेडिकेट मेरी कार्ट स्टोर्ट दिया गया है, तो आपको बटा दूँ कि यह एक सेल्फी सेंट्रिक स्मार्टफोन है, क्योंकि इसमें आपको 25 मेगा पिक्सल का फरन शूटर मिलता है, और मैंने सबसे पहरे सेल्फी के आमारा ही ओपन दर के रखा था, यहां पर आप दिख सकते हैं, शुट आप स्पीड काफी फास्ट है, फ्रेंग में आपको HDR मोड मिल जाता है, बोके मोड भी दिया गया है, सूपर विवेड मोड भी option आपको मिल जाता है, और यहां पर आप य यह चेंज कर सकते हैं, फोटो स्क्वेर पर रखनी या फूल स्क्रीन पर क्लिक करनी है आपको, और सॉफ्ट फ्लाश आपको स्क्रीन पर मिल जाती है, LED लाइट नहीं दी गई, LED नोटिफिकेशन नहीं दी गई, एक बर हम फ्रंट क्यामरा के वीडियो रिकॉर्डिंग को देख लेते हैं, तो फुल एच्टी वीडियो आप फ्रंट से रिकॉर्ड कर सकते हैं, अब बैक क्यामरा स्विच करते हैं, तो आप को बता दूँ कि 13 प्लस 2 मेगा पिक्सल का डूले सेंसर आपको इसमें मिल जाता है, हाला कि यह फॉर्स इंपरेशन है, फिर से बता बस थोड़ी ही देर में मैं इस फोन का रिव्यू भी डालने वाला हूँ, आप ज़रू देखेगा, HDR मोड बैक पानल पर भी आपको इसमें मिल जाता है, और वीडियो की हम कॉलिटी देख लेते हैं, तो बैक साइड से भी आप 1080 वीडियो रिगॉर्ड कर सकते हैं, स्लो इस प्राइज में आपको इतने बहतरी इन स्पेक्स किसी और फोन में तो नहीं मिलने वाले हो सकता है, लगबख सिमिलर मिल जाएं, पर उनमें भी कुछ-कुछ चीज़ें आपको इससे कमज़र ही मिलेंगी, ऐसे मैं कहाना चाहूँगा कि अगर आपका बजट 12-15,000 पर है ले दिये हैं, आप मेरी आईडी पर जाकर मुझसे जुड सकते हैं, अंटिल देन, दिस इस केशव खेरा, साइनिंग ओफ